वीती रात गोड़ा के गंगता में एक चोर द्वारा घर में खुस कर चोरी करते घरवालों ने पकड़ लिया चोर इतना शातिर था कि वह दिवार पांद कर घर में प्रवेश किया था और घर से मोबाइल लेकर परार हो रहा था तबी अचानक घरवालों ने उन्हें देखा और तुरंत पकड़ लिया घरवालों ने बताया कि करीब चार की संख्या में चोर घर में घुसे थे जिसमें तीन मौके पर फरार हो गए वहीं एक चोर पकड़ा गया वहीं चोर को पकड़ने के बाद घरवालों द्वारा तुरंत इसकी सूचना नगर थाने को दे दी गई और नगर थाना पुलिस घटना सल पर पहुँचकर चोर को अपने गिरफ्ट में ले लिया वहीं चोर के पास से एक कीपेड मोबाईल पुलिस ने बरामत किया है जो घरवालों का ही था जानकारी के मुताबिक चोर गंगता का ही रहने वाला था और चोर के आसपास के छेत्रों में भी कई दफ़ा चोरी की घटना को अंजाम दे चुका है जिसे चोर ने पुलिस के सामने कुबूल किया है वहीं पुलिस चोर को ले कर लगतार हर जगह पर जाज कर रही है जहां चोर ने पहले चोरी की थी और चोरी किये गए समानों को जहां बेचा था उस जगह पुलिस जाज कर रही है दरसल आज मेरा बेटा का बर्डे था तो तुस्तिया इन में गय हुए थे वहाँ पर बर्डे सेलिबरेट कर रहे थे इसी बीच में मेरे बगलगी रहे है एक सुजाता कुमारी नाम है तो वो कॉल की हमको अचाना कि पवन हुए आपके घर में कोई घूस गया है तो जल्दी आए जल्दी से दोड़ करके मुश्किल से पांच मिनट लगा हुए और तो यहां पर देखे यह लड़का था वहां पर पकड़ाया और घर में ही पकड़ाया है घर के अंदर से मेरे घर के अंदर पांच साथ लोग अमोड़ले के और थे वह भी इसको पकड़के रखे चोरी एक मेरा हैंडसेट था बटन वाला कीपड वो अंदर रखा हुआ था उसको डाल लिया था अपने पोकेट में बांकि अभी यह ताला तोड़ी रहा था ज्यादा कुछ चोरी कर नहीं पाया है सामने में मतलब पकड़ा गया चोरी करते करते कितने घर में कितने घर में अब तो तीन घर में अटेम्ट लिया इससे परले एक घर में इनके बगल में अच्छा फिर अपना सब्धानी में ही रहो तो फिर आम लोग उतना बात का ध्यान ने दिया नेकिन तब तक फिर बच्चाबूत रूखा कर जब शहत पर गया तो दिखते है कि इसके हैं फिर आवाज वाज होने लगा तो लोग फिर बलवाज सब जाके गया तुसको पकड़ा क्या सुचना मिला कि एक लड़का घर में धुच गया था चोरी करने पासर से इसे पकड़का ग्रामिनों ने रखा था तो हम लोग आए उसको ले करके जा ऐसके साथ में रोगे क्या लाँषारा तो क्या लगता है कि चौर का उमर कितना है चोट मतलब नावालिक लग रहा है हम तो कहां काय बता या पता होता बता है कुछ तो कुस मतलब समान बनचोरी हूब कि बस मतलब चोली करते हुए पकड़ा गया अधिशा मुबाइल ही लिया था और कोई बात पूर नहीं एक्सेप्ट कर रहा हुआ ठीक कैसे जोला था रहे? हाँ? दो चाड़के पतो अच्रसा पारता नहीं भाग जाए हाँ नहीं नहीं नहीं